नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ फलों के नाम संस्कृत और अंग्रेजी यानी कि आंग्ल भाषा में, ठीक है, देव भाषा और आंग्ल भाषा में। तो देखेंगे कि आ, कुछ ऐसे फल जिनको हम संस्कृत में क्या बोलते हैं, क्या क्या बोलते हैं, और फिर देखेंगे उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो चलिए मित्रों इसमें शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने कॉलम्स बना रखे हैं, इसमें है फलों के नाम, नेम ऑफ the fruits, उसके बाद है संस्कृत या देव भाषा में नाम, ठीक है, संस्कृत को देव भाषा भी बोलते हैं तो मैंने लिख रखा है यहाँ पे। और उसके बाद जो है आंग्ल भाषा यानी कि इंग्लिश यानी अंग्रेजी में नाम उन जो है फलों का। तो देखते हैं इसमें सबसे पहले फलों के राजा से जो है हम शुरुआत करते हैं, किंग्स ऑफ ऑल फ्रूट्स। तो पहला इसमें लिखा हुआ है आम। अगर मैं आम की बात करूं तो इसको जो है संस्कृत में आम्रम बोलते हैं, ठीक है, आम्रम। तो आम्रम को आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, माँ के नीचे रा लगा करके ऊपर बिंदी, और ऐसे भी माँ पूरा ये माँ करके नीचे हलंत लगा के भी लिख सकते हैं। ये दोनों ही शब्द जो है वो सही हैं। और इंग्लिश में इसको हम बोलते हैं मैंगो, स्पेलिंग है M A N G O, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, इसमें दूसरा लिखा हुआ है अंगूर। अगर अंगूर की बात हो रही है तो इसको संस्कृत में द्राक्षा भी बोलते हैं, द्राक्षा फलम भी बोलते हैं और मृदुइका भी बोलते हैं। ये दा के नीचे वा लगा हुआ है, ध्यान रहे, मृदुइका भी बोलते हैं। तो आप द्राक्षा लिखें या द्राक्षा फलम लिखें या मृदुइका लिखें, तीनों सही आ, सही है। और इंग्लिश में इसको बोलते हैं grape, G R A P E. आगे देखते हैं इसमें तीसरा जो है वो है नारियल। नारियल को बोलते हैं नारिकेलम, और इसको जो इंग्लिश में है नारियल को वो बोलते हैं कोकोनट। स्पेलिंग है C O C O N U T, coconut, ठीक है। आगे बात करते हैं इसमें, इसमें है चौथा जो लिखा हुआ है वो है केला। केला को संस्कृत में बोलते हैं कदली फलम। तो कदली फलम और इंग्लिश में ये होता है banana, B A N A N A, banana. आगे देखते हैं इसमें पांच नंबर पे, पांचवें पे दिया है जामुन। जामुन को हम बोलते हैं जम्बू फलम, या जिसको हम बोलते हैं राज जम्बू भी बोलते हैं, जम्बू फलम या राज जम्बू। और अगर मैं बात करूं इंग्लिश में तो ये इंग्लिश में जो है इसका साइंटिफिक नेम ही है एक तरीके से, या बोल सकते हैं। तो इसमें लिखा है यूजेनिया या यूगेनिया, आप कुछ भी बोल सकते हैं, वैसे यूजेनिया है, यूजेनिया जाम बोल बोलाना, ये है जाम बोलाना। आप स्पेलिंग याद रखिए इसकी, प्रोनाउंसिएट आप कैसे भी करें स्पेलिंग आप याद रखिए। तो इसमें स्पेलिंग है A E U G E N I A, उसके बाद स्पेस है, फिर है J A M B O L A N A, ठीक है। तो ये होता है जो है, अगर मैं बात करूं जामुन की। नेक्स्ट है इसमें सेब। अगर छह नंबर पे सेब, सेब को हम सेवम बोलते हैं संस्कृत में, मां के नीचे हलंत है, ध्यान रहे। और इंग्लिश में apple, A double P L E, ठीक है। नेक्स्ट पे बातें हैं सात नंबर पे नाशपाती। नाशपाती को हम बोलते हैं अमृत फलम, याद रहे मित्रों अमृत फलम। आगे देखेंगे अमृत फलम जो है शायद अमरूद को भी बोलते हैं, तो अभी आगे पता लगेगा। तो इसमें है फिलहाल नाशपाती मतलब अमृत फलम, इंग्लिश में इसको पियर बोलते हैं, P E A R. Next है इसमें आठ नंबर पे लीची है। लीची मतलब लीची का, लीची का, ठीक है। तो English में लीची को लीची ही बोलते हैं, L Y C H E E लिखिए या L I T C H I लिखिए, ठीक है। ये दोनों जो है English वर्ड है लीची के। आगे हम देखें इसमें लिखा हुआ है अनार। अगर मैं अनार की बात करूं नौ नंबर पे, तो अनार का संस्कृत मतलब होता है दाडिमम। वहीं अगर मैं बात करूं English में तो पोमेग्रेनेट बोलते हैं इसको, P O M E G R A N A T E, pomegranate होता है अनार। नेक्स्ट पे बात करते हैं अब जो है दस नंबर पे दिया हुआ है तरबूज, या जिसको हम कलिंदा बोलते हैं। तो इसी कलिंदा वर्ड से जो है कालिंदम बना हुआ है, कालिंदम या कलिंगम करके, तो इसको हम बोलेंगे तरबूज। English में होता है ये watermelon, W A T R space M E L O N, watermelon, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं जो है इलेवन पे, इसमें है ककड़ी। ककड़ी होता है करकटिका, जिसको हम क्यूकम्बर बोलते हैं, C U C U M B E R, इसको हम क्यूकम्बर खीरा भी होता है, ककड़ी भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें लिखा हुआ है ट्वेल्व पे सिंघाड़ा, इसको श्रृंगाटक बोलते हैं, श्रृंगाटक। और English में अगर मैं बात करूं सिंघाड़ा को तो वाटर चेस्टनट होता है, W A T E R space chestnut, C H E S T N U T chestnut. Next है इसमें तेरह नंबर पे कमरख या करमरक बोलते हैं इसको, तो कमरक्षम, संस्कृत में इसको कमरक्षम बोलते हैं। तो और इसका देखें अगर मैं English की बात करूं तो अवे, अवेरो, अवेरो, अवेरो करके लिखा हुआ है, या आप अवेरिया कुछ भी पढ़ सकते हैं इसको, A V E R R H O A spelling ये है। और उसके बाद लिखा है आपका कार्म बोला, C A R M B O L A. Pronunciation आप किसी भी हिसाब से करिए, स्पेलिंग आप ध्यान रखिए बस, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें खरबूजा, फोर्टीन पर है खरबूजा, इसको खरबूजम भी बोलते हैं और वृत्त ककड़ी भी, करकटी भी बोलते हैं, वृत्त करकटी, ठीक है। English में है ये musk melon, M U S K space M E L O N. Next है इसमें बेर या बदरी या जूजूब, बेर को बदरी भी बोलते हैं, जूजूब भी बोलते हैं। तो बेर को बदरी, बदरी शब्द से बदरी फलम वर्ड बना हुआ है संस्कृत का, तो बदरी फलम मतलब बेर होता है, और बेरी करके इसमें लिखा हुआ है English में इसके, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें सिक्सटीन नंबर पर संतरा है या नारंगी जिसको बोलते हैं, सं, आ, हिंदी में संतरा या नारंगी, संस्कृत में उसको बोलते हैं नारंगम, ठीक है। English में orange, O R A N G E, orange हो जाएगा। नेक्स्ट है इसमें सत्रह नंबर पे अंजीर या जिसको हम फलगु बोलते हैं, ठीक है। फलगु भी अंजीर, ये दोनों हिंदी शब्द हैं। इसका अंजीरम होता है संस्कृत शब्द, एफ I जी फिग, ठीक है, English में इसको फिग बोलते हैं। नेक्स्ट अठारह नंबर पे है बेल या लेस जाली करके, ठीक है। बेल को लता भी बोलते हैं, वीही करके भी है, इसको शीफल भी बोलते हैं। अगर मैं बात करूं बेल की तो इसको बिलवम बोलेंगे। संस्कृत शब्द बिलवम का हिंदी मतलब बेल होता है, लताएं जिसको बोलते हैं। English में वी I N E, ठीक है, वाइन करके है ये। नेक्स्ट हम बात करते हैं पपीता, ठीक है। नाइनटीन पपीता, इसमें है मधु करकटी, तो मधु करकटी English में पपाया बोलते हैं, P A P A Y A. Next आते हैं बीस नंबर पर नींबू। नींबू को जो है दो नाम है इसके संस्कृत के, इसको हम नींबुकम भी बोल सकते हैं, जम्बीरम भी बोल सकते हैं। तो आप याद करने के लिए नींबू, नींबुकम याद करिए, जो है नींबू से नींबुकम बना है। लेकिन आपको दे दिया जम्बीरम का हिंदी मतलब बताइए एग्जाम में, तो आपको ये भी याद रखना जरूरी है कि जम्बीरम मतलब नींबू होता है। English में lemon, L E M O N. Next पे आते हैं ट्वेंटी वन पे आड़ू लिखा हुआ, आड़ू का आर्द्रालु बोलते हैं, आर्द्रालु, और इसको P E A C H peach करके बोलते हैं English में। बाईस नंबर पर अखरोट है या बादामी जिसको बोलते हैं, अक्षोटम संस्कृत शब्द है इसका, नट या नट वुड करके English में बोलते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं इसमें तेईस नंबर पे लिखा हुआ कैंथ। कैंथ जो होता है ये कपित्थ होता है या कपित्थम बोलते हैं इसको, कैंथ को, ठीक है। ये भी एक फल है। और अगर मैं बात करूं English में तो दी वुड एप्पल, ठीक है, वुड एप्पल जो होता है वो होता है आपका कैंथ या कपित्थ बोलते हैं। नेक्स्ट है इसमें कदम्ब। कदम्ब जो है उसको संस्कृत में कदम्बम बोलते हैं और नीपह भी बोलते हैं। English वर्ड इसका यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, कदम्बम और नीपह। आप लोगों को अगर कदम्ब का जो है English वर्ड पता लग रहा है तो कमेंट में जरूर बताएं, जिससे कि मुझको भी पता चल सके कि इसका जो है English मतलब क्या है और बाकी जितने भी मित्र हैं सबको पता चले। नेक्स्ट है इसमें करौंदा की अगर मैं बात करूं 25 करौंदा, तो इसमें लिखा है करमर्दका, ठीक है। और अगर मैं बोलूं English में तो बेंगल करके लिखा हुआ है या बेंजल, आप जो भी पढ़े B N G L, और उसके बाद है कुरांटस, C U R R A N T A S, ठीक है। ये बात हो गई करौंदे की। नेक्स्ट पे आते हैं इसमें। नेक्स्ट ये करौंदा फिर से लिख गया है तो आप इसको एक बार रिवाइज कर लीजिए। करौंदा मतलब करमर्दका होता है और मैंने बोला बेंगल कुरांटस करके, ठीक है। नेक्स्ट इसमें देखते हैं ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस पे लिखा हुआ है कत्था या जिसको हम खैर बोलते हैं हिंदी आ, हिंदी में। और अगर मैं संस्कृत शब्द की बात करूं तो खदीरह, खदीरह मतलब होता है कत्था या खैर, और इसको बोलते हैं कटेचू करके या कटेशु करके, C A T E C H U, ठीक है, इसको English में। नेक्स्ट है कंदमूल, कंदमूलम, ठीक है, कंदमूल को कंदमूलम English वर्ड नहीं है, आपको अगर पता है तो प्लीज कमेंट में जरूर बताएं कंदमूल को English में क्या बोलते हैं। 29 की अगर बात करूं मैं खजूर की, तो खजूर को खजूरम होता है और English में इसको बोलते हैं डेट पाम या डेट करके, ठीक है, पी ए एल एम और डेट। नेक्स्ट पे आते हैं इसमें खजूर के बाद चकोतरा, जो चकोतरा फल है उसको हम बोलते हैं मधु करकटी, मधु करकटी मतलब चकोतरा। और अगर मैं बात करूं English में तो ये होता है ग्रेप फ्रूट, ठीक है, G R A P E F R U I T fruit, या फिर इसको साइट्रस भी बोलते हैं, खट्टा होता है हुआ ये फल जो है तो साइट्रस इसमें लिखा हुआ है। नेक्स्ट है इसमें अगर मैं बात करूं गूलर की, या जिसको हम चिनार बोलते हैं या चनार करके, ठीक है, या चिनारी या कदली फल 31 पे, तो इसमें है उदुम्ब रम, उदुम्बरम, English में इसको बोलते हैं, स्पेलिंग जो इसकी है S Y C A M O R E, तो सिकामोर करके आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है, सिकामोर। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो है कटहल की, कटहल को हम पनसम बोलते हैं, जैक फ्रूट, English में जैक फ्रूट बोलते हैं इसको। नेक्स्ट है तरबूज, तरबूज मतलब कलिंगम होता है, मैंने वहां कालिंदम भी लिखा था एक जगह, ठीक है, तो कलिंगम। और फिर इसके बाद इसको जो है English में अगर बोले तो इसको मेलन बोलते हैं, M E L O N, melon. वही नेक्स्ट 34 पे लिखा हुआ है महुआ, या जिसको मधुक बोलते हैं, मधुका है महुआ, या जिसको हम बोलते हैं, अगर मैं संस्कृत आ, इसके साइंटिफिक नेम की बात करूं तो बैसिया, और उसके बाद B A S S I A L A T I lati, उसके बाद F O L I A लिखा हुआ है, ठीक है, लेटिफोलिया।
नेक्स्ट है इसमें मौसमी, यानी मौसमी जिसको बोलते हैं, तो मातुलुंगम, संस्कृत में इसको बोलेंगे मातुलुंगम। इसका भी इंग्लिश वर्ड यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, तो आपके पास तीन है, एक कंदमूल, एक ये मौसमी और एक और जो पीछे था। आपको अगर उन फलों के इंग्लिश में नाम पता है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं। तो मित्रों आज इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगले वीडियो में फिर हाजिर होंगे कुछ नए चीजों के संस्कृत नाम को लेकर के। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।